Hello everyone and welcome again to scico. आज की इस वीडियो के माध्यम से हम मिरर और लेंस से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं उन सबको आज कवर करेंगे, ठीक है। इस वीडियो में हम स्फेरिकल मिरर देखेंगे, concave convex mirror और लेंस देखेंगे, concave लेंस और convex lens, ठीक है। इनके द्वारा इमेज कैसे फॉर्म होते हैं वो देखेंगे, ठीक है। जितनी भी कंडीशन होती है सब कंडीशन मैं आपको इसी वीडियो में याद करवा दूंगा, बस आपको वीडियो में एंड तक बने रहना है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले देखते हैं कि स्फेरिकल मिरर होता क्या है, यानी कि गोलीय दर्पण किसको बोलते हैं, ठीक। तो जैसे हमने कोई गोला लिया, ठीक है, कांच का कोई गोला लिया, ठीक है, इस गोले को बीच से काट दिया, ठीक है। अब इस गोले के एक साइड हमने क्या कर दिया, पॉलिश कर दिया, या अंदर की साइड करेंगे या फिर बाहर की साइड करेंगे पॉलिश। किसी एक साइड पॉलिश किया और जो दूसरी साइड है जिधर हमने पॉलिश नहीं किया उधर से हम क्या करेंगे, रिफ्लेक्शन करवाएंगे, यानी कि परावर्तन करवाएंगे। तो ये क्या कहलाएगा, गोलीय दर्पण, यानी कि स्फेरिकल मिरर कहलाएगा, ठीक है। अब देखिए मिरर में क्या होता है, रिफ्लेक्शन होता है, रिफ्लेक्शन यानी कि परावर्तन होता है, और लेंस में क्या होगा, अपवर्तन होगा। अभी लेंस आगे देखेंगे, ठीक। तो गोलीय दर्पण समझ गए, कांच का एक गोला होता है, खोखला गोला, उसको बीच से काटते हैं और एक साइड उसकी पॉलिश कर देते हैं, ठीक है। अब ये दो प्रकार के होते हैं स्फेरिकल मिरर, एक होता है अवतल दर्पण और एक होता है उत्तल। अवतल मतलब कि concave मिरर और उत्तल मतलब कॉन्वेक्स मिरर, ठीक। अवतल दर्पण यानी कि concave मिरर। देखिए concave मिरर क्या होगा, जब हम हमने गोले को काटा बीच से, ठीक है, अब अगर हम बाहर की साइड पॉलिश कर देंगे, ठीक है, ऐसे काटा, बाहर की साइड अगर पॉलिश कर देंगे, ठीक है, तो बाहर की साइड पॉलिश हो गया। अब जो रिफ्लेक्शन होगा वो किधर से होगा, अंदर की साइड से होगा, ठीक है। देखिए अभी मैं दिखाता हूँ आपको फोटो, जैसे कि ये है, ठीक। अब देखिए अगर इधर बाहर की साइड पॉलिश कर दिया, ठीक, तो रिफ्लेक्शन किधर से होगा, अंदर की साइड से होगा, ठीक है, अंदर की साइड से। तो इसको बोलेंगे कि concave मिरर है, concave मिरर। अब देखिए याद करनी, केव केव बन रहा है इसके अंदर, गुफा टाइप की बन रही है, इसलिए इसका नाम हो गया concave मिरर, ठीक है, अवतल दर्पण, ठीक। दूसरा होता है उत्तल दर्पण। उत्तल दर्पण में क्या करते हैं, अंदर की साइड हम पॉलिश कर देते हैं, अंदर की साइड पॉलिश कर दिया हमने, ठीक है, और बाहर से हम करते हैं रिफ्लेक्शन, ठीक है, परावर्तन किधर से होता है, बाहर से होता है इसमें। देखिए अंदर की साइड हो गया पॉलिश और बाहर की साइड से रिफ्लेक्शन होता है, ठीक, तो इसको बोलते हैं कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है, उभरा हुआ होता है ये बाहर से, इसलिए होता है कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है, अब उत्तल दर्पण, ठीक है, स्फेरिकल मिरर समझ गए आप। अब आगे चलते हैं, देखिए अब कुछ मिरर के पार्ट्स होते हैं उसे समझ लेते हैं, जिससे कि जब इमेज देखेंगे हम कहाँ पे कैसे बन रहा है तो उसे समझने में आपको आसानी मिलेगी। देखिए सबसे पहले देखते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर यानी कि सी, वक्रता केंद्र बोलते हैं इसको, ठीक है, सी। जो ये गोला था, खोखला गोला, इसका जो सेंटर होगा एक, ठीक है, उस सेंटर को बोलते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है। जो ये गोला था जिससे जिसको काट के हमने मिरर बनाया है, ठीक है, उसका जो केंद्र था, सेंटर था, उसी को बोलेंगे हम सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है। इसको सी से डिनोट करते हैं, कैपिटल सी से, ठीक।
अब ये जो है जहाँ से रिफ्लेक्शन करवा रहे हैं, मतलब जितना एरिया जहाँ से रिफ्लेक्शन होगा, परावर्तन होगा, ठीक है, यहाँ से, इसको बोलते हैं अपरेचर। इसको क्या बोलते हैं? अपरेचर बोलते हैं। जि-, जितना एरिया होगा जहाँ से रिफ्लेक्शन होगा उसे बोलेंगे अपरेचर। जैसे इसमें इतना क्या हो गया, अपरेचर हो गया, इसमें इतना क्या हो गया, अपरेचर हो गया, ठीक। अब देखिए जो अपरेचर है, अपरेचर के बीच में, अपरेचर के बीच में क्या होता है, एक पॉइंट होता है बीचों बीच, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं पोल, ठीक। अपरेचर के बीचों बीच एक पॉइंट होता है, ठीक है, उसको बोलते हैं पी यानी कि पोल, ठीक, पोल होता है। अब अगर हम पोल को और सी को मिला दें, यानी सेंटर ऑफ कर्वेचर को और पोल को मिला दें, तो एक ये लाइन खींच की जाती है, इस लाइन को बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। इस लाइन को क्या बोलते हैं? प्रिंसिपल एक्सिस या फिर मुख्य अक्ष, ठीक है, इस लाइन को मुख्य अक्ष बोलते हैं, ठीक, ओके। अब देखिए वक्रता त्रिज्या किसे बोलते हैं? इसे तो बोलते हैं वक्रता केंद्र, ठीक है। वक्रता त्रिज्या होती है सी से लेके पी तक की दूरी, सी से लेके पी तक की दूरी, इसको बोलते हैं वक्रता त्रिज्या या फिर रेडियस ऑफ कर्वेचर, ठीक है, रेडियस ऑफ कर्वेचर या फिर वक्रता त्रिज्या हो गया सी से लेके पी तक की दूरी। और सी से अगर हम पी से लाइन खींच दें एक सीधी लाइन, इसको क्या बोलते हैं? प्रिंसिपल एक्सिस, मुख्य अक्ष, ठीक, ओके, आप समझ गए। ये तो इसमें कुछ टर्म्स थे जो आपको समझना था, ठीक है। अब आगे चलते हैं। अब देखिए अगर हम कोई भी रे डायग्राम बना रहे हैं मिरर में, ठीक है, तो हमें तीन नियम पता होना चाहिए। उन तीन नियमों को देख लेते हैं। नियम नंबर वन है कि जब प्रिंसिपल एक्सेस के समांतर जितनी भी, मतलब प्रिंसिपल एक्सेस के पहले जितनी भी रेज आ रही है वो रिफ्लेक्शन के बाद, परावर्तन होने के बाद फोकस से जाएगी। देखिए ये है, देखिए दोनों लेंस में बता देता हूँ मैं आपको, concave में भी और कॉन्वेक्स में भी। पहला रूल, पहला रूल है ray parallel to principal axis will pass through focus after reflection. मतलब जितनी भी रेज आएगी इसके पैरेलल, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, वो रिफ्लेक्शन के बाद कहाँ से जाएगी? फोकस से होकर जाएगी। यहाँ से आएगी ये भी फोकस से जाएगी, यहाँ से आएगी ये भी फोकस, लेकिन शर्त क्या है, इसके पैरेलल होनी चाहिए, ठीक है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल। ऐसे ही देखिए इसमें भी concave मिरर में देखिए इधर से होगा रिफ्लेक्शन, इसमें इधर की साइड क्या होगा, पॉलिश होगा, ठीक। तो ये प्रिंसिपल एक्सिस हो गया ये, ठीक है, इसके पैरेलल जितने भी आएगी क्या होगा, ये तो रिफ्लेक्ट हो जाएगी, लेकिन इसके पीछे मिलाएंगे तो ये फोकस पे मिलेगी, ठीक है, फोकस पे मिलेगी। तो जितने भी प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होती है वो फोकस होकर जाती है रिफ्लेक्शन के बाद, ठीक। दूसरा नियम देखिए, दूसरा नियम है कि प्रकाश किरण वक्रता केंद्र यानी कि सेंटर ऑफ कर्वेचर से होकर गुजरती है तो वह उसी पथ पर वापस परावर्तित हो जाती है। यानी अगर कोई रे, देखिए दूसरा नियम, अगर कोई रे सी से जा रही है तो रिफ्लेक्शन के बाद वापस सी से ही चली जाएगी, ठीक है। यहाँ से आई, रिफ्लेक्ट होने के बाद सी से ही चली गई, मतलब सी से आई, रिफ्लेक्ट हुई और सी से ही वापस चली गई, ठीक है। इसमें देखिए कॉन्वेक्स में भी ये आई, सी से आई, यहाँ पीछे ले जाएंगे और सी से वापस चली जाएगी, ठीक। दूसरा नियम ये बोलता है सी से आएगी यानी सेंटर ऑफ कर्वेचर से आएगी तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से ही वापस चली जाएगी कोई रे। थर्ड लॉ है पहले वाले का उल्टा, पहले वाले का उल्टा है, यानी कि अगर कोई फोकस से आ रही है तो वो रिफ्लेक्शन के बाद पैरेलल हो जाएगी प्रिंसिपल एक्सिस के। देखिए यानी कोई फोकस से आई रे, फोकस से, तो रिफ्लेक्शन के बाद जो प्रिंसिपल एक्सिस है इसके क्या हो जाएगी, पैरेलल हो जाएगी। इसमें देखिए फोकस से आई, फोकस पे पीछे मिलाया हमने इसको काल्पनिक रूप से, और ये रिफ्लेक्शन के बाद क्या हो गया, पैरेलल हो गया प्रिंसिपल एक्सिस के, ठीक है। तो ये तीन नियम आपको पता होने चाहिए रे डायग्राम बनाने के लिए, ओके, मिरर में, ठीक। अब आगे चलते हैं, अब आगे देखते हैं concave मिरर द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब, इमेज कैसा बनेगा। concave mirror, concave mirror छः प्रकार के प्रतिबिंब बनाता है और convex मिरर यानी कि उत्तल जो दर्पण है वो कितना, दो बनाता है, ठीक। तो छः देखते हैं हम, छः के छः मैं आपको इसी वीडियो में याद करवा दूंगा, ठीक। देखिए सबसे पहली कंडीशन है अनंत यानी इन्फिनिटी पे। देखिए इन्फिनिटी पे रखा हमने कोई वस्तु, ठीक है, कोई वस्तु ए भी हमने रखा इन्फिनिटी पे, ठीक। तो जब इन्फिनिटी पे रखेंगे इसे तो कहाँ पे बनेगा इसका इमेज, एफ पे बनेगा, ठीक है। इन्फिनिटी पे रखेंगे, देखिए कितना बड़ा ऑब्जेक्ट है और ये बन कहाँ रहा है, फोकस पे। फोकस पे बनेगा, देखिए बिल्कुल पॉइंट साइज बन रहा है, पॉइंट साइज बिल्कुल पॉइंट के बराबर बन रहा है, यानी बहुत छोटा बन रहा है। और एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, जैसे कि ये मिरर है, ठीक है, अगर मिरर के सामने हमने कोई वस्तु रखी और इमेज मिरर के सामने बन गई, मतलब ये मिरर का सामने वाला पार्ट हुआ, इधर पॉलिश हो रखी पीछे, अगर मिरर के सामने हमने कोई ऑब्जेक्ट रखा और मिरर के सामने ही इमेज बन गई उसकी, तो इसे बोलेंगे रियल इमेज, रियल बना मतलब, मतलब मिरर के सामने इमेज बन रही है तो बोलेंगे रियल, और मिरर के पीछे बनेगी तो उसे बोलेंगे वर्चुअल यानी कि आभासी, ठीक है। वास्तविक बोलेंगे जब मिरर के सामने बनेगा, ठीक। तो देखिए इन्फिनिटी पे रखा हमने पहला केस, ठीक। जब इन्फिनिटी पे रखा तो कहाँ पे बना, फोकस पे। फोकस पे कैसा बना, पॉइंट साइज बना, बिल्कुल पॉइंट के बराबर। और मिरर के आगे है तो कैसा बना, रियल बना, रियल बना, ठीक है। हिंदी वालों के लिए एक ट्रिक दे देता हूँ छोटा सा, वाऊ आसी, इसको तीन चार बार आपको पढ़ना है, बार बार आपको याद हो जाएगा। वाह मतलब वास्तविक, वो मतलब उल्टा। अगर वास्तविक होगा वो मतलब मिरर के सामने बनेगा तो कैसा बनेगा, उल्टा बनेगा, मतलब वास्तविक होगा तो उल्टा बनेगा। और आभासी यानी कि वर्चुअल होगा तो इरेक्ट बनेगा यानी कि सीधा बनेगा। अगर रियल होगा तो उल्टा बनेगा हमेशा। अगर कोई इमेज रियल है तो वो कैसा होगा, हमेशा उल्टा, और अगर वो वर्चुअल है तो कैसा होगा, इरेक्ट होगा, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया। तो पहले केस में हमने क्या किया, इन्फिनिटी पे रखा, बड़ा सा ऑब्जेक्ट रखा, ये कहाँ पे जाके बना, फोकस पे बना, ठीक है। पहला केस आपको याद करना है, उसके बाद देखिए बहुत आसानी से याद हो जाएगा। फोकस पे बना, पहला इन्फिनिटी पे रखेंगे, फोकस पे बना, पॉइंट साइज का बन गया, पॉइंट साइज का। मिरर के आगे बना है तो कैसा बना है, रियल, और रियल बनेगा तो कैसा बनेगा, उल्टा बनेगा, ठीक है। रियल बनेगा तो कैसा बनेगा, उल्टा बनेगा, ठीक है, इन्वर्टेड, ठीक, ओके। तो पहला कंडीशन आप समझ गए, ठीक। अब देखिए दूसरा, ठीक, अनंत पे रखा तो हमने कहाँ बना, फोकस पे बना, कैसा बना, अत्यधिक छोटा यानी पॉइंट साइज, बिंदु के साइज का बना, कैसा बना, रियल, और कैसा उल्टा बना, रियल एंड इन्वर्टेड बना, ठीक। अब देखते हैं सी से परे, सी से बियॉन्ड सी बोलेंगे इसको, ठीक है, सी से परे यानी कि बियॉन्ड सी, ठीक। देखिए ऑब्जेक्ट को हम धीरे धीरे आगे की साइड ले जाएंगे, मतलब पास पास ले जाएंगे, मिरर के पास पास ले जाएंगे, और जब जब हम मिरर के पास पास ऑब्जेक्ट ले जाएंगे तो जो इमेज है वो मिरर से दूर दूर जाती रहेगी, मतलब ऑब्जेक्ट को हम पास पास ले जाते रहेंगे मिरर के तो इमेज क्या दूर दूर बनती रहेगी, ठीक है। जैसे हमने अभी दूर में रखा था, ऑब्जेक्ट को। अब और पास ले आए, अब मतलब कितना पास ले आए, सी के बियॉन्ड सी ले आए। सी तो सी के परे जब रखेंगे तो मैंने क्या बोला, इमेज क्या होगा, दर्पण से दूर जाता रहेगा। पहले एफ था, एफ पे था, अब एफ से और दूर हो जाएगा, यानी एफ से दूर एक स्टेप और दूर हो गया, कहाँ पे, या सी और एफ के बीच में बन गया, सी और एफ के बीच में बन गया। अब देखिए इमेज दर्पण के आगे बना है, कैसा बनेगा, रियल बनेगा। रियल है तो कैसा बनेगा, उल्टा बनेगा, इन्वर्टेड बनेगा, ठीक है। इन्वर्टेड बना, ठीक है, और कैसा बना है, छोटा बना है। देखिए ये इतना बड़ा है और ये छोटा बना है, और बना कहाँ है, सी और एफ के बीच में बना है, ठीक, ये हो गया। अब थोड़ा और आगे ले जाते हैं ऑब्जेक्ट को, थोड़ा और, थोड़ा और क्या, यहाँ लगे, अब सी पे रख दिया हमने इसको, सी पे रख दिया तो ये भी थोड़ा और पीछे खिसकेगा, यानी थोड़ा एक स्टेप और पीछे आएगा तो ये भी कहाँ जाएगा, सी पे आ जाएगा, ठीक है। आपको एक एक स्टेप आगे ले जाना है तो ये जो इमेज है वो एक एक स्टेप पीछे की तरफ जाता रहेगा, मतलब जो दर्पण है दर्पण से दूर जाता रहेगा, ठीक। सी पे रखा तो सी पे रखेंगे तो सी पे ही बनेगा, ये सबसे इजी कंडीशन है। सी पे रखा, सी पे बनेगा, सेम साइज़ का बनेगा, सेम साइज़ का बनेगा, ठीक है। और दर्पण के आगे तो कैसा बनेगा, रियल बनेगा, रियल बनेगा तो कैसा बनेगा, उल्टा बनेगा, ठीक। ये याद हो गया आपको तीन कंडीशन। अब देखिए चौथा कंडीशन है, और आगे ले जाते हैं, मतलब सी से और आगे ले गए, सी कहाँ रख दिया हमने, सी और एफ के बीच में रख दिया। अब सी और एफ के बीच में रख दिया, इमेज और पीछे चला जाएगा। देखिए जैसे सी और एफ के बीच में रखा तो ये कहाँ चलेगा, बियॉन्ड सी चला गया, कहाँ चलेगा, बियॉन्ड सी, ठीक है। और आगे ले गए तो पीछे चला गया, ये बियॉन्ड सी बन गया, बियॉन्ड सी पे बना। आप देखिए जैसे सी पे रखा हमने इक्वल हो गया, मतलब पहले बड़ा था, पहले बड़ी वस्तु ले रहे थे तो छोटा इमेज बन रहा था छोटा, फिर जब ये एक बार बराबर हो गए, ठीक है, तब आगे ले जाएंगे हम वस्तु, तो तब क्या होगा, इमेज बड़ा बनने लग जाएगा। अभी देखिए ये वस्तु है, वस्तु छोटा है, इमेज कितना कैसा हो गया, बड़ा हो गया, ठीक। और देखिए दर्पण के सामने बना है तो कैसा बनेगा, रियल, रियल बना है तो कैसा बनेगा, उल्टा बनेगा, ठीक। तो दर्पण के सामने बना, उल्टा बना और बड़ा बना है, ठीक है। अब यहाँ से बड़ा बनने लग जाएगा, जैसे एक बार बराबर हो गए इसके बाद ये बड़ा बनने लग जाएगा, ठीक। और एक स्टेप और आगे ले जाते हैं, एक स्टेप और आगे यानी कि फोकस पे, फोकस पे रख दिया अब हमने। अब जब हमने फोकस पे रखा तो कहाँ पे बन जाएगा, इन्फिनिटी पे। इसका उल्टा है ये, देखिए इसका उल्टा है, जैसे इन्फिनिटी पे रखा था तो फोकस पे बना था, फोकस पे रखेंगे तो इन्फिनिटी पे बनेगा, ठीक है। ये दोनों उल्टे हैं एक दूसरे, ये दोनों याद हो गया आपको, ये याद हो गया कि सी पे रखेंगे सी पे बनेगा, ठीक है। और ये दोनों आपस में उल्टा है, ये दोनों आपस में उल्टा है, ठीक। तो देखिए एफ पे रखा तो कहाँ पे बनेगा, इन्फिनिटी पे। कैसा बनेगा, बहुत बड़ा बनेगा, बहुत बड़ा। कैसा होगा, उल्टा होगा, क्योंकि ये रियल है, आगे बना है, रियल है तो उल्टा बनेगा, बहुत बड़ा बनेगा, उल्टा बनेगा, और कहाँ, इन्फिनिटी पे बनेगा, ठीक। आगे देखिए ये लास्ट जो केस है ये स्पेशल केस है, छठा वाला केस, और, और यहीं से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए और आगे ले गए हम, फोकस और पी के बीच में रख दिया, अब फोकस और पी के बीच में रख दिया हमने, ठीक। तो अब क्या होगा, ये आगे ना बन के किधर पीछे बन जाएगा, आगे ना बन के ये मिरर के पीछे बन जाएगा, ठीक। और कैसा बन गया, देखिए बड़ा बन गया। देखिए इसी का उपयोग किसमें किया, डेंटिस्ट करते हैं दांत को देखने में, इस वाले कंडीशन का उपयोग, ठीक।
यहाँ पे रखा हमने तो ये पीछे बन गया, बड़ा बन गया। और कैसा देखिए अब पीछे बना, पीछे कैसा इमेज बनता है मैंने बताया आपको, वर्चुअल यानी कि आभासी। और आभासी बनेगा तो कैसा बनेगा, सीधा। आसी बताया ना मैं आपको, आसी, आसी यानी कि आभासी होगा तो कैसा बनेगा, सीधा। तो इधर बना आभासी, वर्चुअल बना, वर्चुअल बना तो सीधा बना, सीधा बना, और कैसा बना, बड़ा बना। तो ये स्पेशल केस है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये थे इसके छः कंडीशन। देखिए एक बार फिर देख लेते हैं। अनंत पे रखा तो हमने कहा बना, फोकस पे, बहुत छोटा, ठीक है। इन जो पांच कंडीशन में कैसा इमेज बनेगा, रियल और उल्टा बनेगा, ठीक है, रियल एंड इन्वर्टेड बनेगा, वास्तविक उल्टा, ठीक। सी से परे रखेंगे तो एफ और सी के बीच में बनेगा, छोटा बनेगा, ठीक है। सी पे रखेंगे तो सी के बराबर बनेगा, ठीक है, समान साइज होगा। सी और एफ के बीच में रखेंगे और पीछे आ जाएगा, यानी बियॉन्ड सी बन जाएगा, ठीक है, बड़ा बनेगा। अब यहाँ से बड़ा बनने लग जाएगा। एफ पे रखेंगे तो कहाँ बनेगा, अनंत पे, इसका उल्टा, ठीक है, बहुत बड़ा, ठीक है। पी और एफ के बीच स्पेशल केस, दर्पण के पीछे बनेगा, ठीक है, मिरर के पीछे बनेगा, ठीक है। कैसा बनेगा, बड़ा बनेगा, और कैसा होगा, आभासी और सीधा होगा, वर्चुअल और इरेक्ट होगा, ठीक। अब आपको समझ में आएगा अवतल दर्पण यानी कि concave मिरर समझ में आ गया होगा, इससे छह कंडीशन, ठीक। आगे देखते हैं, अब देखते हैं उत्तल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का निर्माण। उत्तल यानी कि कॉन्वेक्स मिरर द्वारा। कॉन्वेक्स मिरर में सिर्फ दो कंडीशन है, ठीक। कॉन्वेक्स मिरर में सिर्फ दो कंडीशन है, ठीक। एक कंडीशन जब हम इन्फिनिटी पे रखेंगे ऑब्जेक्ट को, और एक इन्फिनिटी और पी के बीच में कहीं पे भी रख देंगे, ठीक है। तो बहुत आसान है इसको याद करना। जब पहले कंडीशन है कि जब हम इन्फिनिटी पे रखेंगे तो देखिए, जब हम इन्फिनिटी पे रखेंगे ऑब्जेक्ट को, बहुत बड़ा ऑब्जेक्ट है, तो देखिए ये क्या करेगा, दर्पण के इधर बनेगा, ठीक है, रिफ्लेक्ट इधर और पीछे बन रहा है, ठीक है, मिरर के पीछे बन रहा है। पीछे कैसा बनता है हमेशा, पीछे बोला मैंने वर्चुअल बनता है यानी आभासी बनता है। अब आभासी बन रहा है तो इमेज कैसा होगा, सीधा होगा, सीधा होगा, है ना, आभासी है तो सीधा बनेगा। और इन्फिनिटी पे रखा था हमने बहुत बड़ा, और यहाँ बना कैसा, पॉइंट साइज, और बना कहाँ पे, फोकस पे, फोकस पे बना, ठीक है। तो पहला कंडीशन था जब हमने इन्फिनिटी पे रखा था तो कहाँ बना था, फोकस पे बना था, बहुत छोटा बना था, कैसा, बिंदु के बराबर पॉइंट साइज बना था, और कैसा, आभासी और सीधा, ठीक है, वर्चुअल और इरेक्ट बना, ठीक, पहला कंडीशन याद हो गया। अब देखिए इन्फिनिटी और पी के बीच में कहीं पे भी रख देते हैं, ये देखिए इन्फिनिटी है और पी है, ये इन्फिनिटी है, पी के बीच कहीं पे भी रख देंगे, कहीं पे भी रख देंगे तो ये इमेज कहाँ बनेगा, पी और एफ के बीच में बनेगा। देखिए ये पी है और ये एफ है, और फिर से कहाँ बनेगा, दर्पण के पीछे बनेगा, मिरर के पीछे, पीछे बन रहा है तो कैसा बनेगा, आभासी यानी कि वर्चुअल बनेगा, और वर्चुअल बन रहा है तो यानी कि सीधा बनेगा, ठीक है। और इस बार भी कैसा बनेगा, वस्तु से छोटा बनेगा, वस्तु से छोटा बनेगा लेकिन पॉइंट साइज नहीं बनेगा। जैसे इसमें पॉइंट साइज बन रहा था, इसमें से क्या बनेगा, छोटा बनेगा। तो आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए कि वह कौन सा दर्पण है, वो कौन सा मिरर है जिसमें हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनता है, तो क्या हो गया, उत्तल दर्पण, ठीक है, कॉन्वेक्स मिरर। आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि वह कौन सा दर्पण है जिसमें हमेशा क्या बनता है, आभासी प्रतिबिंब, वर्चुअल प्रतिबिंब बनता है, तो उसका आंसर भी हो गया उत्तल दर्पण, ठीक, ओके। तो ये समझ में आ गया आपको दोनों कंडीशन, ठीक। अब देखिए दर्पण समझ में आ गया आपको। अब देखते हैं लेंस। लेंस समझते हैं लेंस क्या होता है पहले। लेंस दो पृष्ठों से घिरा हुआ पारदर्शी माध्यम, पारदर्शी माध्यम जिसके आर पार हम देख सकते हैं, ठीक है, ठीक है। इसमें क्या होता है, एक पृष्ठ या फिर दोनों पृष्ठ गोलीय हो सकते हैं। देखिए मैं बताता हूँ, ये है जैसे लेंस, इसमें एक पृष्ठ ये हो गया, एक पृष्ठ इधर का हो गया, ठीक है, मतलब एक ये हो गया, एक ये हो गया। अब इसमें क्या होगा, इधर वाला देखिए आपको स्पेरिकल दिख रहा है, इधर वाला भी स्पेरिकल दिख रहा है, ठीक। तो इसमें लेंस में एक पृष्ठ भी स्पेरिकल हो सकता है, दूसरा क्या हो सकता है, ऐसा हो सकता है, बिल्कुल प्लेन हो सकता है, या फिर दोनों सरफेस आपके कैसे हो सकते हैं, स्पेरिकल हो सकते हैं, ठीक है, यानी दोनों सरफेस स्पेरिकल हो सकते हैं, या फिर एक केवल एक सरफेस स्पेरिकल होगा और एक क्या होगा, प्लेन होगा, ठीक है। और ये जो इसके अंदर मीडियम होगा कैसा होगा, पारदर्शी मीडियम जिसके आर पार देख सकते हैं हम, ठीक। अब देखिए इसमें सब कुछ सेम होता है जैसे लेंस में देखा था हमने, ठीक। अब देखिए इसमें दो स्पेरिकल पृष्ठ हो गए, दो स्पेरिकल पृष्ठ हो गए। और देखिए लेंस में क्या होता है, रि-, रिफ्रैक्शन होता है। लेंस में क्या होता है, रिफ्रैक्शन होता है, अपवर्तन होता है। मिरर में क्या होता है, रिफ्लेक्शन था, परावर्तन, यहाँ पे क्या होता है, अपवर्तन। अब देखिए इसमें दो पृष्ठ हैं, दो है, मतलब कि दो अपवर्तन के लगे दो जगह, तो इसमें क्या होंगे, दो फोकस होंगे, दो फोकस है, इसलिए इसमें दो फोकस होते हैं। और वहाँ जैसे पी था तो यहाँ पे क्या है, ओ है, ऑप्टिकल सेंटर बोलते हैं ओ को, ठीक है। प्रकाश लेंस का केंद्र बिंदु बोलेंगे, जो लेंस का जो सेंटर होता है उसको बोलते हैं ऑप्टिकल सेंटर, ठीक है। इसमें भी होता है, इसमें भी होता है, ठीक। लेंस समझ गए आप। अब लेंस दो टाइप के होते हैं, एक होता है आपका वही उत्तल लेंस, उत्तल लेंस यानी कि कॉन्वेक्स लेंस। कॉन्वेक्स लेंस को बोलते हैं अभिसारी लेंस, अभिसारी लेंस यानी कि कन्वर्जिंग लेंस। अच्छा एक चीज़ और देखिए, मिरर, इधर मिरर लिखता हूँ, इधर लेंस लिख रहा हूँ। देखिए मिरर में देखिए कन्वर्जिंग किसको, कन्वर्जिंग मतलब कि अभिसारी, अभिसारी किसको बोलते हैं, अभिसारी मतलब कन्वर्ज करना, देखिए इकट्ठा करना। देखिए अभी बताता हूँ, इकट्ठा, जैसे कि यहाँ पे इकट्ठा हो रहा है, एकत्र हो रहा है, कन्वर्ज हो रहा है, सारे रेज आ रहे हैं यहाँ पे कन्वर्ज हो गए, इसको बोलते हैं कन्वर्जिंग। डिस्पर्ज मतलब कि फैल जाना, यहाँ से रे आई और ये फैल गई, फैल गई, इसको बोलते हैं डिस्पर्ज यानी कि अपसारी। तो देखिए मिरर के केस में, देखिए मिरर के केस में, मिरर के केस में क्या था, जो अवतल था, अवतल ऐसा था ना, इसके बाहर के साइड पॉलिश अंदर, इसमें क्या था, कन्वर्ज हो रहा था, यहाँ पे रिफ्लेक्ट होके फोकस पे आ रही थी, सारा कन्वर्ज हो रहा था, ठीक है। तो मिरर के केस में अगर पूछे कि कन्वर्जिंग या फिर अभिसारी कौन है, तो वो हो गया आपका अवतल, ठीक है, मिरर के केस में। और डिस्पर्ज कौन सा हो जाएगा, डिस्पर्जिंग यानी कि अपसारी कौन सा हो जाएगा, वो हो जाएगा कॉन्वेक्स यानी कि उत्तल मिरर के केस में। लेकिन लेंस के केस में उल्टा हो जाएगा फिर, ठीक है। लेंस में देखिए कन्वर्ज कौन कर रहा है, यहाँ देखिए फोटो, लेंस में देखिए कन्वर्ज कर रहा है उत्तल यानी कि कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स कन्वर्ज करने का काम कर रहा है। और जो concave है मिरर वो क्या कर रहा है, डिस्पर्स कर रहा है, फैला रहा है, ठीक। तो दोनों उल्टा होता है, ठीक है। अब ये ध्यान रखना है आपको कि लेंस का अभिसारी पूछ रहा है या फिर दर्पण का अभिसारी पूछ रहा है, ठीक है। तो देखिए पहले देखते हैं अभिसारी लेंस या फिर उत्तल लेंस, ठीक, या फिर कॉन्वेक्स लेंस। इसमें क्या होता है, दोनों तरफ से तो मतलब दोनों किनारों से पतला होगा और बीच में से मोटा होगा। देखिए ऐसा होता है, दोनों किनारों से पतला बीच से मोटा, ठीक है, ओके। और देखिए नियम नंबर एक क्या था वहाँ पे, जितने भी पैरेलल आएगी प्रिंसिपल एक्सिस के सब कहाँ जाएगी, फोकस से। तो इसमें भी यही है, अभिसारी लेंस में मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली प्रकाश किरण कहाँ, फोकस पे जाके मिलती है, ठीक है। वही जितने भी पैरेलल आएगी सब कहाँ जाएगी, फोकस पे जाएगी, ठीक। अपसारी यानी कि अवतल या फिर concave लेंस, देखिए concave लेंस। अपसारी लेंस दोनों तरफ से, अब देखिए concave लेंस में क्या होता है, अवतल लेंस में ये तो किनारों पे मोटे होते हैं लेकिन बीच से होते हैं पतले, किनारों से मोटे बीच से पतले होते हैं, ठीक। अब देखिए, और ये क्या करते हैं, जो किरण होते हैं उसको फैला देते हैं, इसलिए इसको बोलते हैं डाइवर्जिंग। इसके लिए क्या बोलते हैं इसको, डाइवर्जिंग लेंस बोलते हैं, इसके अपसारी लेंस बोलते हैं, ठीक। अब देखते हैं एक एक करके दोनों को, ठीक। अब देखिए जैसे वहाँ पे concave मिरर यानी यानी कि जो वहाँ पे अवतल दर्पण था, अवतल दर्पण के छः थे कंडीशन। अब यहाँ पे उत्तल लेंस के, उत्तल लेंस, ठीक है, उत्तल लेंस, ठीक है, कॉन्वेक्स लेंस के छः कंडीशन होंगे और अवतल के दो कंडीशन होंगे सिर्फ, उल्टा हो गया सब कुछ, ठीक। तो देखिए इसको भी आपको याद करवा देता हूँ। देखिए सबसे पहला कंडीशन है कि जब हम, ठीक, कॉन्वेक्स लेंस का देख रहे हैं, कॉन्वेक्स यानी कि उत्तल लेंस, तो पहला कंडीशन है कि जब हम अनंत पे रखेंगे यानी इन्फिनिटी पे रखेंगे कोई भी ऑब्जेक्ट, देखिए इन्फिनिटी पे रखा हमने बड़ा सा ऑब्जेक्ट, कहाँ पे बनेगा ये, फोकस पे बनेगा। कैसा बनेगा, पॉइंट साइज बनेगा, ठीक, पॉइंट साइज बना। और देखिए कैसा बन रहा है, बन रहा है रियल और इन्वर्टेड बन रहा है। देखिए रिफ्लेक्स रिफ्रैक्शन में क्या होता है, इधर से आएगी रिफ्रैक्ट होके उधर जाएगी दूसरे मीडियम में, रिफ्रैक्ट होके दूसरे मीडियम में गई, अगर दूसरे मीडियम में चली गई तो इसका मतलब क्या हो गया कि वो रियल है, ठीक है, रियल है। तो इसमें देखिए रिफ्रैक्ट होके दूसरे मीडियम में चली गई, इस साइड चली गई, इसलिए क्या है, रियल है। और जो रियल होता है वो कैसा बनता है, उल्टा बनता है, उल्टा बनता है, यानी वास्तविक और उल्टा बनेगा। इन्फिनिटी पे रखेंगे तो कहाँ बनेगा, फोकस पे, कैसा बनेगा, रियल और इन्वर्टेड, ठीक, और कैसा बनेगा, पॉइंट साइज, ठीक। अब देखिए जैसे कि मिरर में क्या था, हम जैसे जैसे ऑब्जेक्ट को आगे ले जा रहे थे तो क्या था, जो इमेज था वो दूर भाग रहा था मिरर से, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। जैसे जिस साइड में, जिस जिस डायरेक्शन में हम ऑब्जेक्ट ले जाएंगे उसी डायरेक्शन में भी इमेज आगे आगे जाएगा। जैसे इस डायरेक्शन में एक स्टेप आगे ले गए हम ऑब्जेक्ट को तो एक स्टेप आगे बनेगा क्या, इमेज आगे की साइड भागेगा इसमें, देखिए, ठीक। और इसमें दो फोकस होते हैं, ठीक है, दो फोकस क्यों होते हैं, क्योंकि जिसमें दो पृष्ठ हैं, दो पृष्ठ हैं, इसलिए इसमें दो फोकस हो गया। अगर एक पृष्ठ होता तो इसमें एक फोकस होता, ठीक। तो पहला वाला था कि इन्फिनिटी पे रखेंगे तो कहाँ बनेगा, एफ टू पे बनेगा, ठीक है, फोकस बनेगा एफ टू पे, ठीक है, एफ टू पे बना और कैसा बना, पॉइंट साइज बना, ठीक है, पॉइंट साइज बना और इधर बन रहा है यानी कि रियल बन रहा है, और रियल बन रहा है तो उल्टा बन रहा है, ठीक है, पहला कंडीशन हो गया, बिंदु का आकार का उल्टा बन रहा है, ठीक। अब देखिए दूसरा, दूसरा देखते हैं beyond two F one, two F one से परे ले गए, two F one, two F one देखिए कहाँ है, टू एफ वन ये है, आपको ये याद रखना है, ठीक है। देखिए ये अगर कोई लेंस है तो देखिए एफ वन यहाँ पे होगा, एफ टू यहाँ पे होगा, ठीक है, टू एफ वन यहाँ होगा, टू एफ टू यहाँ होगा, ये आपको याद होना चाहिए, ठीक। तो टू एफ वन यहाँ पे है तो टू एफ वन से परे रख दिया हमने, इधर एक स्टेप आगे ले गए, मतलब अब मैंने क्या बोला, एक स्टेप आगे ले जाएंगे, इसमें क्या दूर भागेगा, नहीं, इसी के डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में ले जा रहे हैं उसी डायरेक्शन में और आगे जाएगा, ठीक है। तो और आगे गया, यानी कि एफ टू पे बन रहा था तो एक स्टेप और आगे चल गया, यानी एफ टू और टू एफ टू के बीच में बन गया, एफ़ टू और टू एफ़ टू के बीच में बन गया, ठीक। कैसा बन रहा है, छोटा बन रहा है, ठीक, और इधर बन रहा है यानी रियल बन रहा है, रियल बन रहा है यानी उल्टा बन रहा है, ठीक। समझ गए आप कि टू एफ वन से परे रखेंगे तो क्या बनेगा, एफ टू और टू एफ टू के बीच बनेगा, छोटा बनेगा और कैसा बनेगा, रियल और इन्वर्टेड बनेगा, वास्तविक और उल्टा, ठीक। नेक्स्ट देखिए टू एफ वन पे जब रखेंगे हम, ठीक, और एक स्टेप आगे ले जाते हैं, ये ले गए हम टू एफ वन पे रख दिया, ठीक, टू एफ वन पे रख दिया तो टू एफ टू पे बनेगा, टू टू एफ वन पे रख दिया तो टू एफ टू पे बना, ठीक है, टू एफ टू पे बना। अब देखिए कैसा बना, बिल्कुल सेम साइज़ का बना, जैसे सी पे रख रहे थे मिरर में तो सेम साइज़ का बना था, वैसे ही अगर हम टू एफ वन पे रखेंगे टू एफ टू पे बनेगा, कैसा बनेगा, सेम साइज़ बनेगा। इस साइड बन रहा है तो रियल बनेगा, रियल बन रहा है तो यानी उल्टा बनेगा, ठीक। एक स्टेप और आगे ले जाते हैं टू एफ टू से, अब इन दोनों के बीच में रख देते हैं, टू एफ टू और टू एफ वन के बीच में रख देते हैं, इन दोनों के बीच में रखें तो ये भी एक स्टेप और आगे भाग जाएगा, ठीक, यानी टू एफ टू से परे भाग जाएगा, बियॉन्ड टू एफ टू, ठीक है, कहाँ चल जाएगा, बियॉन्ड टू एफ टू। और कैसा बनेगा, अब देखिए एक बार सेम साइज हो गया, उसके बाद क्या हो जाएगा, बड़ा होने लग जाएगा, ये बड़ा बन गया इससे, तो बड़ा बनेगा, इस साइड बन रहा है तो कैसे बनेगा, रियल बनेगा, रियल बन रहा है तो उल्टा बनेगा, ठीक। एक स्टेप और ले जाते हैं, यानी टू, अब अब रख देते हैं एफ वन पे, ठीक है, अब एफ वन पे रख देते हैं तो कहाँ बनेगा, इन्फिनिटी पे बनेगा। एफ वन पे रखा यानी इसका उल्टा हो गया, इसका उल्टा हो गया पहले वाले का, तो कहाँ पे बन गया, इन्फिनिटी पे बना। इन्फिनिटी पे कैसे बनेगा, बहुत बड़ा बनेगा, और इस साइड बन रहा है तो कैसा बनेगा, रियल बनेगा, रियल बन रहा है तो कैसे बनेगा, इन्वर्टेड बनेगा, ठीक, रियल बन रहा है तो कैसा बनेगा, उल्टा बनेगा। अब इसमें भी स्पेशल केस होता है, एक सिक्स्थ वाला स्पेशल केस, देखिए क्या किया हमने, एफ वन और ओ के बीच में रख दिया, एक स्टेप और आगे ले गए, यहाँ पे, मतलब यहाँ पे, यहाँ पे ले गए, यहाँ पे रख दिया हमने एफ वन और ओ के बीच में, तो क्या होगा, इसी साइड बन जाएगा, मतलब जिधर हमने ऑब्जेक्ट रखा उसी साइड बन गया, जिधर हमने ऑब्जेक्ट रखा उसी साइड बन गया, सेम साइड, ठीक है, जिधर ऑब्जेक्ट रखा उसी साइड बन गया। अब अगर इस साइड बन रहा है, मतलब इसमें तो वो हुआ ही नहीं, क्या होना चाहिए था, रिफ्रैक्शन होना चाहिए, अपवर्तन होना चाहिए था, अपवर्तन तो हुआ ही नहीं, मीडियम चेंज हुआ ही नहीं, तो क्या हो गया ये, ये क्या हो गया, वर्चुअल हो गया, वर्चुअल यानी कि आभासी बनेगा, इधर आभासी बनेगा तो कैसा बनेगा, सीधा बनेगा, ठीक है, तो सीधा बना, आभासी बना और बड़ा बना, ठीक है, सीधा बना, आभासी बना और बड़ा बना। देखिए जब एफ वन और ओ के बीच में रखा तो जिस और हमने ऑब्जेक्ट को रखा था उसी ओर बनेगा, ठीक है, कैसा बना, बड़ा बना, ठीक है, आभासी सीधा, सब में कैसा बनना था, रियल और उल्टा बनना था, ठीक है, वास्तविक उल्टा बनना था यानी रियल और इन्वर्टेड, बट लास्ट जो केस है सिक्स्थ उसमें क्या ऐसा बना, वर्चुअल और सीधा बना, ठीक। ये सेकंड है सर, आपको बस एक दो बार देखना है इसको, एक दो बार देखना है, फिर एक बार अपने आप से एक बार कॉपी पे बिना देखे नोट करना है, तो आराम से हो जाएगा ये, ठीक। अब हम देखते हैं concave लेंस के दो कंडीशन, ठीक है, concave लेंस के दो कंडीशन देखते हैं, अवतल लेंस के दो कंडीशन, ठीक। पहला तो वही कि जब हम इन्फिनिटी पे रख देंगे, इन्फिनिटी पे रखेंगे तो कहाँ पे बनेगा, एफ वन पे बनेगा। देखिए जब हम इन्फिनिटी पे रखेंगे, इन्फिनिटी पे रखेंगे तो कहाँ पे बनेगा, एफ वन पे, ठीक है। अब मैंने क्या बोला, इस साइड बनेगा, लेंस के में इस साइड बनेगा, कैसा होगा, वर्चुअल, वर्चुअल बनेगा, ठीक है। और वर्चुअल बनेगा तो कैसा बनेगा, सीधा बनेगा, सीधा, ठीक है। और देखिए कैसा एफ वन पे बना है तो कैसा बना है, पॉइंट साइज। एफ वन पे जितने भी इमेज बनते हैं ना सारे पॉइंट साइज बनते हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक। इन्फिनिटी पे रखा तो हमने कहा एफ वन पे बना, पॉइंट साइज बना, और कैसा बना, इधर बन रहा है, वर्चुअल बन रहा है, वर्चुअल बन रहा है तो सीधा बन रहा है, ठीक। पहला कंडीशन तो ये हो गया। दूसरा कंडीशन देखिए, जब हम इन्फिनिटी और ओ के बीच में कहीं पे भी रख देंगे, देखिए इन्फिनिटी, ये इन्फिनिटी है और ओ ये है, कहीं पे भी रख देंगे तब कहाँ बनेगा, एफ वन और ओ के बीच में बनेगा। ये एफ वन है और ओ, इन्हीं के बीच में बनेगा। कैसा बनेगा, छोटा बनेगा, ठीक है। और इस साइड बन रहा है तो वर्चुअल बनेगा, वर्चुअल बन रहा है तो कैसा, सीधा बनेगा। तो देखिए दोनों कंडीशन में कैसे इमेज छोटा बना है दोनों कंडीशन में। तो आपसे पूछा जाए कि वह कौन सा लेंस है जिसमें हमेशा छोटा इमेज बनता है, तो कौन सा हो गया वो, अवतल लेंस, यानी कि concave लेंस, ठीक। तो ये समझ में आ गया आपको, ठीक है। इसको आपको एक दो बार देखना है, एक दो बार तो आपको अच्छे से याद होएगा, और एक बार आपको प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। और एक चीज़ और बता देता हूँ कि जैसे डिजीज़ होती है आँख में, मायोपिया और हाइपरमाइट्रोपिया, यानी कि निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष, तो मैंने इसके लिए आपको एक ट्रिक बताई थी, अवनी और उर्दू, हिंदी वालों के लिए। अवनी, अ, अव से हो गया अवतल और नी से हो गया निकट दृष्टि दोष, यानी अवतल लेंस का उपयोग करेंगे निकट दृष्टि दोष के लिए, और ऊ से हो गया उत्तल और दू से हो गया दूर दृष्टि दोष, यानी उत्तल लेंस का उपयोग करेंगे दूर दृष्टि दोष के लिए, ठीक है। मायोपिया के लिए क्या करेंगे, मायोपिया के लिए करेंगे अवतल, ठीक है, यानी कि concave लेंस, ठीक है। और मायोपिया के लिए करेंगे हम कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है, ठीक। तो इनका आपको ध्यान रखना है। एक तो आप कंफ्यूज हो सकते हैं कन्वर्जिंग में और डाइवर्जिंग में, ठीक है, तो आपको वो देखना है, ठीक है, अपसारी और अभिसारी, और आप ये देखना है आपको, ठीक है। और लेंस और मिरर में कंफ्यूज मत हो जाना, ठीक है, ये देखना है, ओके। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं, और अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद।